इंडोस्टी में एक वक्त ऐसा भी था जब दबंग खान यानि किस दल्मान खान और खुबसूरत अभिनेत्री एश्वर राय बच्चन की प्यार के चर्चे जो रोशोरों से हुआ करते थे दोनों ने साथ में कई फिल्मों में काम किया तो वहीं दोनों एक दूसरे के साथ बहतरीन बॉंडिंग भी शेयर किया करते थे लेकिन कुछ सालों बाद ही दोनों की राहें अलग हो गए सल्मान खान और एश्वर राय बच्चन बेहत खुशाल जिन्दगी बिता रही है अपने पती अभिशेक बच्चन और अपनी बेटी अराध्या बच्चन के साथ तो वहीं सल्मान अब तक शादी के बंधन में नहीं बंदे हैं सल्मान की शादी का फैंस बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं लेकिन इसी बीज देखा जाए तो कई बड़ी खबरें भी सामने आती रहती हैं हाल ही में सल्मान और एश्वर्या को लेकर सोशल मीडिया पर हंगामा मचते हुए नजर आया है आखिरकार ऐसा क्या हुआ है बताएंगे आपको हमारी इस रिपोर्ट के जरिये दरसल जानकारी के लिए आप सभी को बता दें कि साल उनिस सो निन्यानिव में सल्मान खान अज़देव गन और एश्वर राय स्टारर फिल्म हम दिल दे चुके सनम रिलेज होई थी 18 जून के दिन इस फिल्म को 22 साल पूरे हुए है वही इस फिल्म का निर्देशन किया था मशूर डारेक्टर संजे लीला भनसाली ने इस दोरान देखा जाए तो तीनों ही स्टार्स ने सोशल मीडिया पर अपनी खुशी को जाहिर किया है और अंसीन तस्वीरों को शेयर किया है वही सल्मान खान ने भी इंस्टेग्रेम पर एक तस्वीर को शेयर किया है इस तस्वीर में सल्मान खान के साथ नजर आ रहे हैं संजे लीला भनसाली इस तस्वीर को शेयर करते हुए सल्मान खान लिखते हैं 22 साल हो गए हैस्टेग हम दिल दे चुके सनम को साथ में अजरेदेबगन संजलीला भंसाली को tag किया है और भंसाली प्रोडक्शन को भी लेकिन यहां पर स्कलमान ने एश्वरराय को tag नहीं किया है वहीं दूसरी ही तरफ एश्वरराय बच्चन ने भी सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर किया है एश्वरा राय बच्चन ने सोशल मीडिया पर कई अंसीन तस्वीरों को शेर करते हुए अपनी खुशी को जाहिर किया है एश्वरा लिखती है 22 years हम दिल दे चुके सनम I am reminding why such a outpouring of love But my dearest Sanjay, this one is evergreen Forever thank you and to all our audience world over And my ever-loving family of well-wissers Thank you for all your love always Much love too और साथ मैं धेर सारे emotic भी शेर किये है एश्वरा की इस पोस्ट को देखने के बाद Celebrities अपनी अपनी प्रतिक्रिया देते हुए नजराए है तो वहीं यहाँ पर fans ने comments कर दिये है एश्वरा और सल्मान की पोस्ट पर fans ने सवाल पूछ लिये है सल्मान की पोस्ट पर fans लिखते हुए नजराए है कि आखिरकार एश्वरा राय कहा है वहीं एश्वरा की post पर fans ने comment किया है कि समीर कहा है यहाँ पर एक यूजर ने लिखा है नंदनी तो दिख गई मगर समीर कहा है सलमान सर पुट सिमलर पोस्ट वही यहाँ पर फैन ने लिखा है वेर इस सलमान भाई यू शुड अपलोड फोटो बेधिम इतना ही नहीं यहाँ पर यूजर्स ने सलमान खान को टैक करते हुए एश्वर राई बचन से यह सवाल पूच लिए है वही यहाँ पर एक यूजर्स ने लिखा है सलमान खान सर को मैंशन क्यों नहीं किया है और इस तरह से सलमान खान को लेकर एश्वर राई बचन से फैन सवाल पूचते हुए नजरा रहे हैं वही एक फैन ने लिख दिया है आज सलमान खान भी यही पोस्ट किये थे सलमान सर से लव स्टोरी इसी मूवी से शुरू होई थी न वही यहाँ पर एक फैन ने लिखा है सलमान भाई का देखकर पोस्ट अपलोड किया है इस तरह से एश्व राय बच्चन से फैन्स ने सवाल पूछ लिए तो वही सलमान खान से पूछते हुए नजर आए है एक फैन एश्वर राय बच्चन को मेंशन क्यों नहीं किया है वहीं एक और फैनने लिखा है ऐश्यरर राए बंचन को क्यों मेंशन नहीं किया है इतना ही नहीं यहां पर ऐसे तमाम यूजरस हैं जिन्होंने सल्मान से यही सवाल पूछा है कि ऐश्यरर राए को टैक क्यों नहीं किया है और इस तरह से दोनों की रिस्ति को लेकर यहाँ पर सवाल पूचते हुए नजर आ रहे हैं फैंस वेल दोस्तों बताना चाहेंगे आप सभी को कि इस फिल्म में सलमान खान ने समीर का किरदार निभाया था तो वहीं एश्यर राय बच्चन ने नंदिनी का किरदार और आज भी इस फिल्म की तारीफ करते हुए नजर आते हैं फैंस हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन न्यूस